क्रिकेट कोचिंग स्पोर्ट्स एंफिटनेस एपिसेड 7 आज हम आपको बताएंगे के बोल को होल्ड कैसे करना है गृप कैसे करना है और अगर आपने बोल को आउट सिंग करने तो उसके लिए क्या गृप होनी चाहिए उसके लिए लाइन लेंध क्या होनी चाहिए तो हमारी जो सीम है वो पिछ की उपर हिट नहीं होती बॉल को आपने होल्ड ऐसे करना है देखें फिंगर्स जब आप यंग्स्टर है आप अपनी फिंगर्स यह देखें सीम की उपर रखें सीधा अपना थम अगर आप इस तरह कंफर्टेबल है अपने थम को इस तरह नीचे के दो फिंगर्स का गैप होना चाहिए बॉल के बीच में और जब भी आपके हाथ से बॉल निकले तो इस तरह रोल होके निकले जब आपकी बॉल आच से रोल होके निकलेगी पिछ में आपके रिस्ट सीधी रहेगी तो ज्यादा चांस है आप अपनी सीम हिट कर सकते तो सी किम यकारगे जब आपकी रिष्ट की सीधी रहेगी सीम क्यों टेऊ स्चीधा गेंगे और अपने इसको सीधा रहेंगे तो पहले भी मैंने आपको बताया था के चाहिए सेमी ने बहला चाइन पिकले ऑनसी मर्स कायसी होना बहुए returned आपकी जो सीम पोजीशन है यह फास्लिप के तरफ होनी चाहिए यह अगर फिर भी बॉल स्विंग नहीं का रही तो इसको सेकंड्स की तरफ रखें और थोड़ा सा यह देखें अपनी जो यह आपकी फिंगर्स है इसको इस फिंगर को ऊपर रखें थोड़ा सा इसको यह हम बॉलर के लिए अगर लेफ्ट आम बॉलर हैं तो इसी तरह आप अगर राइट एंबेट्समेंट को बोलिंग करें तो जो सीम पोजीशन है फाइल लेक की तरफ रखें और उसको मिडल है आफ स्टम पर चोथी स्टम पर बोल करेंगे तो आपकी बॉल अंदर आएगी जो मेन चीज है आपने अपनी रिस्ट को लॉक रखने हैं और अगर आपकी अगर आप सीम को शेप दे रहे हैं आपकी बॉल फिर भी स्विंग नहीं का रही तो आप अलकस अपनी रिस्ट को यूज़ करें ज्यादा यूज़ नहीं करना चोटे रानब से बॉल करें टारगर के आने के लिए इसकी जब आप सेक्टेंग करते हैं तो वहाउजरूरी जो चीज है वह आपकी अगर आप लाइन लेंट पो फैंकेंगे तो आउट ना आपकी के लिए दो लेइट एंग ने गुड लेंट ऐगु लेंट से उन्ह पर आगे जो कहते हैं के बोल को पिच आप करें जो पिच अब बोल बोल यह वह बोल आपका सीम हो रहा है तो बोल इफेक्टिव सीम कैसे होता है यह भी मैं आपको बता देता हूँ अगर ट्रेक या थोड़ा सा फ्लैट्रेक इसको उपर जो स्विंग होता बॉल वो एर मेंजो कहते हैं और जो कि hell all फिकर बोल पर पिचे बोल लगता है गुरिपन के बॉल निकलता थे ची hunger बाल अपने आप आऊट्सिंग करेंगे आपने जो अपनी लाइन रखनी है वो मिडल एन आफ रखनी है ताके आपकी बोल वेस्ट ना हो अगर आफ स्टम के बार आउट सिंग करें राइट एंड बैट्समेंड को तो बाल ज्यादा बाहर चले जाएगी बाल आपकी वेस्ट होगी अगर तो फिर भी वेस्ट होगी नेबाल को ज्यादा ज्यादा पिच अप करें और मिडल एंड आप बोल रखें अगर बैड मिस्ट करते हैं तो बाल स्टम को हिट करेंगी या वहां से एज लेगी और अगर आप अगर अच्छा ट्रैक है थोड़ा बाउसरी ट्रैक है बॉल आपका सीम हो रहा है थोड़ा ऊपर आ रहा है तो थोड़ा सा बैट्समैन को बैक फूट पे रखें और गुर्ड लेंद पे बॉल करें इससे जब आपकी लाइन लेंद अच्छी होगी तो आउट सिंग का तब ही फाइदा है और एक तबाप फिर बताऊंगा अप रिस्ट को लॉ किया और इससे जब आपके आज से बोल निकलेगा तो यह देखे रोलोक निकलेगा और इसकी पुजिशन फास्या सेकंड स्लिप पे होनी चाहिए अगर आप नेशरल आपकी बॉल आउट सिंग हो रही है तो ओविसली फिर आप सीधा ग्रिप को पकड़ेंगे नही बाल के स साथ आप सीधी ग्रिप रखेंगे जब दो चार पांच शेयों और बाल पुराना हो जाएगा आउट सेंग नहीं हो रहा तो फिर आप अपनी सीम को शेप दे सकते हैं फास्लिप सेकंड स्लिप थास्लिप यह चोटे से चोटे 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 जो टिप से आप नेट में जब साथ आपको स्विंग करना भी आना चाहिए जितनी ज़्यादा आप अच्छी स्पीड के साथ स्विंग करेंगे आपको विक्टे मिलेंगी और सबसे जरूरी बात पहले भी हमने आपको बताया था सेलफ बिलीव अपने उपर सेलफ बिलीव रखें सही मैनत करें सही प्रेक आपको समय आपको बात आपको झापको याइग जासे करेंगे आपको याइग सेलफ याइगाछ मुझ टोरा के जरूरी आपको मैनत करेंगे जवेखें सेलफें घरूरा चाहिए